Hello friends, welcome to my channel. आज है sweet recipe week का डे फाइव। तो आज हम बनाने वाले हैं फटाफट से बनने वाले coconut laddu. Coconut laddu बनाने के लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई में एक चम्मच जितना घी लिया है। घी गर्म हो जाए तब हम उसमें एक कप जितना desiccated coconut डाल देंगे और अच्छे से एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। गैस की आंच हमें धीमी ही रखनी है, नहीं तो हमारा जो coconut है वो जल जाएगा। Coconut अच्छे से भून गया है। अब इसमें हाफ कप जितना दूध ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। दूध यहाँ पे हमें रूम टेम्परेचर वाला ही लेना है। Coconut को अच्छे से हमें दूध में भून लेना है। तीन से चार मिनट हो गए हैं और coconut ने अच्छे से सारे दूध को एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम उसमें हाफ कप जितनी पाउडर शुगर ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस को यहाँ पे मैं मीडियम आंच पे कर देना है। मिक्सचर को हमें अच्छे से हिलाते रहना है, नहीं तो हमारा coconut जल जाएगा। और मिक्सचर को ज़्यादा भी नहीं पकाना है, नहीं तो जो शुगर है वो कैरेमलाइज हो जाएगी। चार से पाँच मिनट हो गई है और हमारा मिक्सचर है वो अच्छे से रेडी हो गया है। अब यहाँ पे हम गैस ऑफ कर देंगे और मिक्सचर को एक प्लेट में निकाल देंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। मिक्सचर ठंडा हो गया है। अब हम उसके छोटे-छोटे लड्डू बना देंगे। लड्डू की साइज़ आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी रख सकते हो। सारे लड्डू बनके रेडी हो गए हैं। अब लड्डू को हमें ड्राई coconut में अच्छे से रोल कर देना है, जिससे coconut ke laddu दिखने में अच्छे लगते हैं। आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।